दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Yogesh E-learning यूट्यूब चैनल पर। बात करेंगे अटल आवासीय विद्यालयों में बड़ी भर्ती के बारे में, जो कि आपको पूरे उत्तर प्रदेश से देखने को मिल रही है, जिसका विज्ञापन आज ही जारी किया गया है। इसके अलावा UPSSSC vdo के पदों पर भी यहां पर विज्ञापन जारी कर दिया गया है, जिसके संबंध में महत्वपूर्ण चीज़ों को समझने वाले हैं, जैसे कि UPSSSC 2022 की कटऑफ, इसके अलावा भी अन्य बिंदु। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन जो भी छात्र चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें सही और सटीक इन्फॉर्मेशन पाने के लिए। सबसे पहले अगर आप आज का समाचार पत्र चेक करेंगे, चाहे वो अमर उजाला हो या फिर हिंदुस्तान हो, तो आपको यहाँ पर एक नई जो है प्रेस विज्ञप्ति देखने को मिलेगी, जो कि संबंधित होगी कार्यालय अटल आवासीय विद्यालय समिति से। गोमती नगर लखनऊ से ये प्रेस विज्ञप्ति जारी की जा रही है, जो कि यहाँ पर नए विज्ञापन को लेकर के इंफॉर्मेशन देती है। तो इसी के संबंध में सबसे पहले हम यहाँ पर जानकारी ले लेते हैं कि यहाँ पर कौन से इन जो है कौन से लोग इन भर्तियों के लिए आवेदन कर पाएंगे। तो देखने को मिलेगा सबसे पहले कि उत्तर प्रदेश के 18 मंडलों में अटल आवासीय विद्यालयों की स्थापना की जा रही है। उक्त विद्यालयों के लिए प्रशासनिक अधिकारी एवं अध्यापकों का चयन अनुबंध के आधार पर एक वर्ष के लिए शैक्षणिक सत्र 2023-24 के लिए किया जाना है। एक वर्ष के लिए यहाँ पर जो है कॉन्ट्रैक्ट होगा, जिसमें अधिकारी भी होंगे और यहाँ पर अध्यापकों का भी जो है ये चयन किया जाएगा। अब यहाँ पर किस प्रकार से चयन किया जाएगा, तो सबसे पहले देखने को मिलेगा कि तत्संबंध में प्रशासनिक अधिकारियों के पदों के लिए भूतपूर्व सैन्य राजपत्रित अधिकारी जिनकी आयु दिनांक 30 जून 2023 को 50 वर्ष से अधिक ना हो, यानी कि अधिकारी के पदों पर ये लोग उन्हीं का चयन करेंगे जो यहाँ पर जो है सैनिक में अधिकारी रहे हों, है ना, सेना में जो अधिकारी रहे हों और जो यहाँ पर रिटायरमेंट हो गए हों और जिनकी आयु जो है 50 वर्ष से अधिक ना हो 30 जून तक। और अगर हम शिक्षकों की बात करें तो शिक्षकों में देखिए जो है किनका चयन होगा, तो शिक्षकों के पदों के लिए जवाहर नवोदय विद्यालय, सैनिक स्कूल, केंद्रीय विद्यालय, माध्यमिक शिक्षा परिषद, उत्तर प्रदेश के पब्लिक स्कूलों के अध्यापक पद से सेवानिवृत्त ऐसे व्यक्ति जिनकी आयु दिनांक 30 जून 2023 को 65 वर्ष से अधिक ना हो। तो देखिए ये कहीं ना कहीं यहाँ पर नाइंसाफ़ी, मैं तो यही कहूँगा कि जब इन्हें जो है नए विद्यालय स्थापित करने हैं तो इसमें फिर ये बुढ़ों की भर्ती क्यों कर रहे हैं जो ऑलरेडी यहाँ पर 40 से पचास हज़ार पेंशन उठा रहे हैं, जबकि इतनी बड़ी तादाद में यहाँ पर बेरोजगारी है। तो नए यहाँ पर जो है युवकों को जो है मौका देना चाहिए। तो यहाँ पर भी देखिए वही हाल है कि अध्यापकों की यहाँ पर भर्ती तो आई हुई है, लेकिन जो है ये लोग जो है रिटायरमेंट शिक्षकों को ही दोबारा यहाँ पर स्थापित करने का कार्य कर रहे हैं। नए यहाँ पर जो है बेरोजगार नौजवानों को मौका नहीं मिलेगा, सीधी सी ये बात है। आवेदन को लेकर के जानकारी दी जा रही है कि 31 मई 2023 तक ग्यारह बजकर के उनसठ जो है मिनट तक आप आवेदन कर सकते हैं और वेबसाइट वगैरह को लेकर के भी इंफॉर्मेशन बताई जा रही है।
नेक्स्ट अगर हम यहाँ पर बात करें वीडियो की नई भर्ती को लेकर के, तो इसका विज्ञापन कल जो है ये जारी किया गया है और कल ही मैंने अपने टेलीग्राम चैनल के माध्यम से इसके बारे में आपको जानकारी दे दी थी। तो अब यहाँ से ऑनलाइन आवेदन आपको जो है आगामी 23 मई से देखने को मिलेंगे, 12 जून तक आवेदन होंगे। और योग्यता की बात करें तो इसमें जो है ट्रिपल सी भी अनिवार्य है और जो है पीटी 2022 का स्कोर कार्ड भी होना चाहिए। अब बहुत सारे छात्र ये लगातार पूछ रहे हैं कि सर यहाँ पर आवेदन तो सभी से मांगा जा रहा है, लेकिन अगर हमारा यहाँ पर काफ़ी जो है ये कम जो है परसेंटाइल है तो क्या हम आवेदन करें या फिर न करें, और लगभग इसकी जो कटाफ है ये कितनी जा सकती है। तो देखिए अगर हम इसकी कटाफ की बात करें तो जब तक यहाँ पर जो है आवेदन संपन्न हो नहीं जाते हैं, जब तक ये नहीं पता लग जाता कि कितने छात्रों ने यहाँ पर चौदह सौ अड़सठ पदों के सापेक्ष आवेदन किया है, तब तक यहाँ पर कटाफ जो है ये बता पाना पूरी तरीके से जो है निरर्थक होगा और ज़बरदस्ती यहाँ पर अनुमान वगैरह लगाना भी नहीं चाहिए। तो अभी आप आवेदन करें, आपका परसेंटाइल कितना भी है तब भी आप आवेदन करें, चूंकि यहाँ पर जो है ट्रिपल सी की भी अनिवार्यता है, तो इसलिए यहाँ पर कटाफ थोड़ी सी लेखपाल की अपेक्षा आपको जो है कम देखने को मिल सकती है। हालांकि अगर हम यहाँ पर बात करें पदों को लेकर के तो लेखपाल से इसमें पद भी काफ़ी कम है। तो जो भी है फिलहाल अभी यहाँ पर कुछ भी जो है प्रेडिक्ट कर पाना ये जो है संभव नहीं होगा जब तक यहाँ पर ये नहीं पता चल जाता कि कितने छात्रों ने आवेदन कर रखा है। तो ठीक है दोस्तों, आज का वीडियो यहीं तक, बहुत बहुत धन्यवाद।